हेलो बालको, हाँ तो आज मैं बताऊँ, मैंने अपने दो चैप्टर chemistry के इंपॉर्टेंट आप लोग को बता दिए हैं। अब आगे चैप्टर जितने चैप्टर हो पाएंगे मैं बता रहा हूँ, उन्हें नोट कर लो, ठीक है। जितने अभी अभी chemistry बता रहा हूँ, फिजिक्स से बताऊँगा, ठीक है, वो भी आपको नोट करने क्वेश्चंस। तो पहले हिंदी मीडियम वालों के लिए जो यूपी बोर्ड में है उनके लिए मैं बोल रहा हूँ, अभी मैं इंग्लिश मीडियम वालों के लिए भी वीडियो अपलोड करूँगा, ठीक है। तो कल मैंने आपको बताया था केमिकल काइनेटिक्स का और वैद्युत रसायन, मतलब रासायनिक बलगतिकी, वैद्युत रसायन। अगर नहीं देखा वीडियो तो देख लीजिए। दूसरा चैप्टर नोट करिए आप। आप ठोस अवस्था से नोट करिए आप लोग। ठोस अवस्था में केवल दो क्वेश्चन बताऊंगा। एक क्वेश्चन ये पढ़ लेना, साटकी और फ्रैंकल दोष में क्या अंतर है, ठीक है, साटकी और फ्रैंकल दोष में क्या अंतर है। और विद्या या अवतार में देखना कुछ न्यूमेरिकल सॉलिड स्टेट या ठोस अवस्था से कुछ न्यूमेरिकल आते हैं, ठीक है, जो ज़्यादा बार आया है क्वेश्चन उससे दो तीन बार प्रैक्टिस कर लेना। और ठोस अवस्था इसके अलावा कुछ मत पढ़ो, इतना पढ़ लो बस इनफ है। साटकी और फ्रैंकल दोष में क्या अंतर है ये पढ़ लेना ढूंढ ढूंढ कर, और न्यूमेरिकल देखना कौन सा पेपर में दो एक दो बार पूछा गया। और हाँ, एक बात याद रखना, इस चैप्टर से एक ऑब्जेक्टिव प्रश्न जरूर आएगा। तो विद्या में जो अवतार में जो ऑब्जेक्टिव प्रश्न दिए हो उनकी एक बार प्रैक्टिस कर लेना, टिक करके चेक कर लेना, उन्हीं में से कोई आ जाता है, नॉर्मली ये देखा जाता है। ओके, अब दूसरा चैप्टर विलयन है आपका, इससे आएगा आपका न्यूमेरिकल भी आएगा, और रही बात न्यूमेरिकल की और थ्योरी भी इसी से आएगी। तो नोट करिए, देखिए पहला क्वेश्चन आता है आपका, क्वथनांक में उन्नयन से आप क्या समझते हैं, ठीक है, क्वथनांक में उन्नयन से आप क्या समझते हैं, इसका मोललता के साथ संबंध बताइए। ये तो ऐसा क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। इसी पर आधारित क्वथनांक में उन्नयन डेल्टा टीबी आपको इस पर न्यूमेरिकल निकालने के लिए आएगा। इस पर जरूर ये बात सही है कि न्यूमेरिकल हर बार पूछा गया है, आपसे न्यूमेरिकल इस पर पूछा जाएगा। विद्या अवतार में जो प्रश्न ज़्यादा बार पूछा गया उसकी प्रैक्टिस कर लीजिए। एक तरीके से कह रहा हूँ कि उसको बार बार लगाएं, ठीक है। अब दूसरा टॉपिक नोट करिए, परासरण दाब। परासरण दाब की परिभाषा आती है और P V equal to N R T जो फॉर्मूला है इस पर एक न्यूमेरिकल आएगा। पाँच परसेंट यूरिया, दस परसेंट यूरिया, सत्ताईस परसेंट टेम्परेचर पर कुछ ऐसा क्वेश्चन बनाते हैं, फ्रेम करते हैं वो लोग, ठीक है। तो उस तरह के क्वेश्चन जो विद्या में दिए हैं और दिए होंगे अवतार में, अगर नहीं दिए तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं वीडियो बनाकर उस क्वेश्चन की अपलोड कर दूंगा, ठीक है। वो क्वेश्चन प्रैक्टिस करना, ज़्यादा नहीं पढ़ना, जो पढ़ना है वो पेपर में आए। तो ये मैं अपने छः साल के अनुभव भी बता रहा हूँ, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद आपको नॉर्मल चीज़ें पढ़ना है, मोललता और मोलरता में अंतर, मोललता और मोलरता में अंतर, राउल्ट का नियम और इसकी सीमाएं, राउल्ट का नियम व उसकी सीमाएं, छोटा सा नियम है, ठीक है। उसके बाद रही बात तुम्हारी और जो पूछने की, कभी-कभी हिमांक में अवनमन पूछा जाता है। हिमांक में अवनमन से आप क्या समझते हैं, छोटी-छोटी डेफिनेशन से रट लेना इनको अच्छे से, ठीक है। और नॉर्मलता क्या होती है, मोल प्रभाज क्या होता है, बस विलयन चैप्टर से इतना ही पढ़िएगा, बस ये हो जाएगा आपका सॉलिड स्टेट और विलयन चैप्टर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। इतने क्वेश्चन रेडी कर लेंगे तो मैं इतना दावा करता हूँ आप काफ़ी कुछ कर लेंगे वहाँ पर। अगर मैं जितना बता रहा हूँ अगर आपने इतना कर लिया तो अच्छा कर पाएंगे आप, अच्छे से प्रश्न सॉल्व कर लेंगे। ओके, ये था आपका दो चैप्टर, दो चैप्टर मैंने बता चुका हूँ। अब अगला चैप्टर नोट करिए बेटा, आ, कहे तो पृष्ठ रसायन, सरफेस chemistry.
पृष्ठ रसायन में जो important question, सबसे important question है वो नोट करिए, वो है भौतिक अधिशोषण व रासायनिक अधिशोषण में अंतर। पाँच नंबर का तीन नंबर का क्वेश्चन आता है पूरा, ठीक है, समझ पा रहे समझ पा रहे हैं, ठीक है। भौतिक अधिशोषण रासायनिक अधिशोषण में अंतर। उसके बाद आप पढ़िएगा, कहे तो हाँ, द्रव स्नेही और द्रव कोलाइडी विलयन में क्या अंतर होता है, और उदाहरण देकर समझाइए, और यह भी समझ लेना कि कोलाइडल विलयन क्या होता है, ठीक है। अब एक बताने जा रहा हूं, निम्न पर टिप्पणी लिखिए, ऐसा प्रश्न आता है, जैसे कि अपोहन विधि और वैद्युत कण संचलन, स्वर्ण संख्या, स्वर्ण संख्या शत प्रतिशत रहता है, आती ही आती है। स्वर्ण संख्या, हार्डी सुलझे का नियम, ठीक है, हार्डी सुलझे का नियम, और कभी-कभी नॉर्मल पेप्टीकरण दे देते हैं। इस चैप्टर की थ्योरेटिकल चैप्टर है ना, तो इतनी बात आप पढ़ लीजिएगा। और स्कंदन नाम की एक चीज़ होती है, उस पर बेस्ड ऑब्जेक्टिव प्रश्न बन सकता है। स्कंदन आयनों की क्षमता, आयन जितने ज़्यादा बढ़ते हैं स्कंदन क्षमता उतनी ज़्यादा बढ़ती है, इस तरह कुछ होता है टॉपिक, आप पढ़ लीजिएगा। विद्या अवतार में सब दिया है, अगर नहीं दिया है बताइएगा, मैं वीडियो अपलोड करूंगा इसका। आप अच्छे से लर्न कर लीजिए, याद कर लीजिए। ये हो गया आपका इस वाले चैप्टर से। फिर आप आगे आगे चैप्टर आपका वैसे थ्योरेटिकल बन सकता है डी ब्लॉक वाला। डी ब्लॉक से आपको क्या पढ़ना है, डी ब्लॉक के तत्व को संक्रमण तत्व क्यों कहा जाता है, एक प्रश्न ये बनता है। फिर संक्रमण तत्व की विशेषताओं का वर्णन कीजिए, तीन या पांच नंबर में फंसता है क्वेश्चन। डी ब्लॉक के तत्व की विशेषताएं लिखिए या फिर संक्रमण तत्व की विशेषताएं लिखिए, बात एक ही है, क्योंकि डी ब्लॉक के तत्व को संक्रमण तत्व कहा जाता है। समझ पा रहे हैं? तो ये क्वेश्चन जो है सबसे इंपॉर्टेंट है। बाकी कुछ क्वेश्चन बेटा इस पर रीजनिंग बेस्ड आते हैं, जैसे कि zinc, cadmium, mercury, Z N H G C D को हम संक्रमण तत्व नहीं कहते हैं, ये संक्रमण तत्व की श्रेणी में नहीं आते, ऐसा क्यों होता है? विद्या में दिया हुआ है। आंसर इसका यही रहता है कि इनका डी उपकोष पूरी तरीके से भरा हुआ होता है, इनका बाह्यतम जो डी उपकोष होता है वो पूरी तरीके से भरा हुआ होता है, इसलिए इन तीन तत्वों को हम संक्रमण तत्व नहीं कहते। उत्तर तो बस इतना ही है, ठीक है। बाकी रीजन क्वेश्चन होता है कॉपर प्लस और copper double plus C U plus और सी यू डबल प्लस में कौन अधिक स्थायी है, क्यों, ये क्वेश्चन ऐसे बनता है। फिर आता है कि कॉपर प्लस मतलब सी यू पर एक प्लस और सी यू पर दो प्लस, इसमें कौन रंगहीन है और कौन रंगीन है, ऐसा क्वेश्चन बनता है, ठीक है। बाकी डी ब्लॉक के तत्व उत्प्रेरक की तरह कार्य क्यों करते हैं, ये क्वेश्चन ये बनता है। डी ब्लॉक के तत्व उत्प्रेरक की तरह कार्य क्यों करते हैं, ये क्वेश्चन हो गया। फिर डी ब्लॉक के तत्व संकर यौगिक क्यों बनाते हैं, ये क्वेश्चन आता है। डी ब्लॉक के तत्व रंगीन यौगिक क्यों बनाते हैं, ये होता है। इनका सबका उत्तर बेटा अगर कुछ ना समझ में आए तो इतना जरूर लिखना कि इनका डी उपकोष अपूर्ण होता है, ठीक है। और बेटा एक चीज होती है, डी ब्लॉक के तत्वों में आयन का चुंबकीय आघूर्ण निकालना होता है, ये पढ़ लीजिएगा, चुंबकीय अवतार में लिखा है। आप कहिएगा मैं वीडियो अपलोड करूंगा, समझ लीजिए मैं जो बता रहा हूँ बहुत जरूरी है, ठीक है। ये chemistry के इंपॉर्टेंट हो गए आपके डी ब्लॉक के। एफ ब्लॉक में बेटा आपको लैंथेनाइड संकुचन पढ़ लेना और एक्टिनाइड संकुचन पढ़ लेना, ज़्यादा डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं, एफ ब्लॉक के तत्व विशेषताएं ज़्यादा नहीं पूछी जाती हैं, लेकिन लैंथेनाइड संकुचन आपसे पूछा जा सकता है। और हाँ, potassium dichromate K two C R two O seven और पोटेशियम परमैंगनेट, ये प्रबल ऑक्सीकारक हैं, इन पर आधारित एक रिएक्शन आती हैं। पूरी दो दो नंबर, पाँच नंबर की रिएक्शन आएंगी, आप अच्छे से इनको पढ़िएगा। हाँ, मैं ये रिएक्शन भी अपलोड करने का प्रयास करूंगा, लेकिन आपके कमेंट कर रहा है कि आप कितनी जल्दी कमेंट करते हैं, हमें बताते हैं। अगर नहीं आता उत्तर तो विद्या में वैसे दिया तो सब कुछ है, उनमें डिस्क्रिप्टिव ज़्यादा होता है, कम शब्दों में रिएक्शन को लिखना होता है। जरूरी नहीं उनकी लैंग्वेज को आप विद्या के साथ छापो, आप रिएक्शन अच्छे से लर्न कर लेना। मैंने तरीका बताया कैसे करना है आपको, ठीक है। तो ये बेटा हो गया आपका डी ब्लॉक से important question और इसकी रिएक्शन। उसके बेटा मैंने पी ब्लॉक के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रेडी किए हैं। हाँ, मैं पी ब्लॉक को आपको बता दूं, जिसमें से सल्फर के ऑक्सी अम्ल पढ़ लीजिएगा, ठीक है, फास्फोरस के ऑक्सी अम्ल पढ़ लीजिएगा, हाँ, और क्लोरीन के ऑक्सी अम्ल पढ़ लीजिएगा। ऐसे ही सब कुछ लिखा है, मैं जो बता रहा हूँ। अंतर हैलोजन यौगिक क्या होते हैं, इनकी विशेषताएं बताइए, ये क्वेश्चन आता है, नोट करिए, सब बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन ये। अंतर हैलोजन यौगिक क्या होते हैं, जरूर पढ़िएगा इसको। और एक क्वेश्चन आता है, अंतर हैलोजन यौगिक हैलोजन से अधिक क्रियाशील होते हैं या कम क्रियाशील होते हैं? अगर अधिक क्रियाशील होते हैं तो क्यों होते हैं और कम क्रियाशील होते हैं तो क्यों होते हैं? तो अंतर हैलोजन यौगिक हैलोजन से ज़्यादा क्रियाशील होते हैं, क्योंकि इसमें पोलैरिटी यानी ध्रुवता पाई जाती है। इसमें आकार छोटा बड़ा होने की वजह से ध्रुवता आ जाती है, इससे क्रियाशीलता बढ़ जाती है। नॉर्मली ऐसे आंसर लिखते हैं हम लोग, क्योंकि हैलोजन के दो, जैसे बी आर टू बनाया तो बी आर बी आर का जो साइज होगा दोनों का सेम सेम होगा, तो वो ज़्यादा स्थायी रहेंगे। अब आयोडीन की साइज इतना बड़ा है, क्लोरीन की साइज इतना बड़ा है, तो ये क्या हो जाएगा, इनका अगर कंपाउंड बनेगा तो अस्थायी रहेगा, क्योंकि एक तरफ छोटा है एक तरफ बड़ा, तो पोलैरिटी आ जाएगी, ध्रुवता आ जाएगी, अस्थायी हो जाता है। तो अंतर हैलोजन यौगिक क्रियाशील होते हैं और अस्थायी होते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन। जीनान के यौगिक क्या होते हैं? जीनान के फ्लोराइड, ऑक्सीफ्लोराइड और ऑक्साइड, तीन तरीके के होते हैं। मैं ये क्वेश्चन अपलोड करूंगा, ठीक है, इस तरह का। तो पी ब्लॉक का इतना ही पढ़िएगा। और बाकी इसमें लॉन्ग क्वेश्चन जो आपको पढ़ना है वो आपको पढ़ना है नाइट्रिक एसिड ओस्टवाल्ड मेथड से बनाने के लिए। हम्म, कभी कभी पूछते बेटा सल्फ्यूरिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल बनाने का चैम्बर विधि, विद्या अवतार में सब दिया अच्छे से, ये पढ़ लीजिएगा। और बस ठीक, इतना पढ़िएगा, ज़्यादा ओजोन बनाने का मेथड नहीं पढ़ने की जरूरत है आपको। और बाकी एक्वारीजिया क्या होता है बेटा, अम्लराज जिसे कहते हैं, अम्लराज क्या होता है ये पढ़ लीजिएगा। और इसकी रिएक्शंस में बेटा मैं करके तो नहीं बता सकता, मैं रिएक्शन अपलोड करूंगा वीडियो है कभी, हाँ मैं जल्दी अपलोड कर दूंगा, मैं इसको वीडियो अपलोड कर दूंगा, वो क्वेश्चन वीडियो पॉज करके आप नोट कर लेना सारे क्वेश्चंस आंसर क्वेश्चंस। जितना मैंने वीडियो बनाया है उस उतना पढ़ लेने से कोई बच्चा chemistry में पास हो सकता है अच्छे से, ठीक है। ज़्यादा जरूरी नहीं है मतलब कि बहुत ज़्यादा टॉप करने की बात नहीं कर सकता मैं, टॉप करने वाले तो अपने मन से पढ़ते हैं ज़्यादा। बाकी जो वीडियो अपलोड करूँगा उसमें सारे क्वेश्चन आंसर मैंने लिखाए हैं। ऑर्गेनिक इंपॉर्टेंट अभी बताऊंगा, पहले इनऑर्गेनिक का पूरा क्लियर हो जाए। पी ब्लॉक हो गया, डी ब्लॉक हो गया, एफ ब्लॉक हो गया, विलियन हो गया, ये फिजिकल भी हो गया हमारा। बाकी तो हमारे पास लगता है और कोई चैप्टर बचा नहीं। ये थे हमारे फिजिकल chemistry, इनऑर्गेनिक chemistry का पूरा क्लियर मैंने लगभग कर लिया। अगर कुछ छूट रहा तो मैं बताऊंगा। अब नेक्स्ट वीडियोज़ मिलेंगे, हम बात करेंगे उसमें ऑर्गेनिक chemistry, मतलब कार्बनिक रसायन में क्या पढ़ा बेटा, उससे पैंतीस से चालीस नंबर का पेपर आता समथिंग देखा जाए तो उसमें तुम्हें क्या क्या पढ़ना है। जो थ्योरेटिकल पोर्शन है वो उन बच्चों के लिए बता रहा हूँ, थ्योरेटिकल पोर्शन जो याद कर लेंगे तो काम हो जाएगा उनका, क्योंकि बाकी जो प्रश्न होंगे बेटा ऑर्गेनिक वाले आपके, उसमें कहूँ तो जो मैं नियम रिएक्शन बताऊंगा वो लर्न कर लेना, और जो मैं कन्वर्जन बता दूंगा वो पढ़ लेना।
तो कुछ नहीं कह सकता, लगभग फंस जाएंगे, लगता ही इतना अनुभव रहता है कि हाँ ये क्वेश्चन फंस जाना चाहिए, इस क्वेश्चन ऐसे ऐसे पूछा जाता है तो ये क्वेश्चन आएगा। तो इस तरीके से मैंने आपको बता दिया इन chemistry. ऑर्गेनिक chemistry के लिए मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा। आ, तो फिर ठीक है, अच्छे से जितना क्वेश्चन बनाया उसे रिपीट करके क्वेश्चन नोट कर लीजिए, फिर आंसर मैं अपलोड करने का प्रयास करूंगा। आपके कमेंट का इंतजार रहेगा और जैसा जरूर बताइएगा और शेयर करो दोस्तों में। ओके।